हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी को। आ, दोस्तों आज के वीडियो में आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Formulation प्लांट के बारे में, जिसमें अभी रिक्वायरमेंट चल रही है। तो और आज हम आपको बताएंगे कि इंटरव्यू कब होने वाले हैं और क्या-क्या क्वालिफिकेशन से आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई फ्रेशर कर सकते हैं या ये एक्सपीरियंस कर सकते हैं, ये भी हम आपको क्लियर करेंगे। और जॉब के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं Formulation प्लांट में, ये भी हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और लास्ट तक ज़रूर बने रहिए, क्योंकि मैं आपको इंटरव्यू डेट और कहाँ इंटरव्यू के लिए जाना है, ये सब चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं आज की वीडियो में। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहें। और आज का जो भी जॉब अपडेट है, अभी क्या-क्या रिक्वायरमेंट चल रही है, क्या-क्या क्वालिफिकेशन से, हम ये भी आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेरे साथ बने रहिए। और जो लोग चैनल पर पहली बार हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप तक इसी तरह की वीडियो पहुंचती रहें और आप तक हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन भी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज हम जो Formulation प्लांट के बारे में जो हम vacancy लेके आए हैं, वो दोस्तों सारी ऑन रोल जॉब हैं। और काफ़ी सारे लोगों ने ऑन रोल जॉब के लिए भी मुझे कमेंट किया था। तो दोस्तों आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है आज की वीडियो। और ये जो भी vacancy हैं Formulation प्लांट के लिए, ये इनका इंटरव्यू 16 अगस्त को होने वाला है। तो वो क्या-क्या vacancy हैं और क्या-क्या क्वालिफिकेशंस है, इसके बारे में हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली जो vacancy है वो दोस्तों आप सभी के लिए I P Q A में एक्सपीरियंस मिनिमम एक साल का होना चाहिए किसी भी फार्मा कंपनी का, जिसमें आपकी सैलरी बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार सी टी सी रहेगी। और इसका इंटरव्यू 16 अगस्त को होने वाला है। और जॉब लोकेशन दोस्तों Pithampur रहेगा, जिसमें केवल एक्सपीरियंस, जिनको I P Q A का एक्सपीरियंस है वही लोग ही अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब के लिए। और अप्लाई कैसे करना है ये हम आपको लास्ट में वीडियो में बता देंगे। और दोस्तों जो सेकंड vacancy है वो दोस्तों एम बी ए मार्केटिंग के लिए है, जिसमें मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। और जिसमें आप सैलरी की बात करें तो पंद्रह हज़ार से अठारह हज़ार सी टी सी रहेगा और जॉब लोकेशन भी Pithampur है और इसका इंटरव्यू भी सोलह अगस्त को होने वाला है। दोस्तों तीसरे नंबर की जो वैकेंसी है वो दोस्तों सिविल इंजीनियर के लिए है, जिसमें सिविल इंजीनियर के लिए जिसमें मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस कंस्ट्रक्शन लाइन का होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जॉब लोकेशन Pithampur है और जो इंटरव्यू है वो भी सोलह अगस्त को होने वाला है। और दोस्तों इसके बाद में जो चौथे नंबर की वैकेंसी है वो दोस्तों कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए है और जिसमें एक्सपीरियंस मिनिमम छः महीने से एक साल का कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए और एनी ग्रेजुएशन भी चलेगा, कोई भी ग्रेजुएशन हो और कंप्यूटर नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और कंप्यूटर एक के लिए जो सैलरी है अभी ऑपरेटर के लिए वो तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार सी टी सी है। और सिविल इंजीनियर का जो सैलरी है वो दोस्तों अठारह हज़ार से चौबीस हज़ार के बीच में रहेगा सी टी सी। और जो पाँचवें नंबर की वैकेंसी है वो दोस्तों फीमेल्स के लिए है, जिसमें बी और डिप्लोमा मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल फीमेल्स कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें उनकी सैलरी रहेगी वो चौदह हज़ार से सोलह हज़ार सी टी सी रहेगा और जॉब लोकेशन Pithampur रहेगा और इंटरव्यू जो डेट है वो सोलह अगस्त को ही होने वाला है। तो मतलब देखा जाए कि सारे इंटरव्यू सोलह अगस्त को होने वाले हैं और इंटरव्यू के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं इसके बारे में और हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आप हमें यूट्यूब में कमेंट करके अपना नाम, क्वालिफिकेशन, डेट ऑफ बर्थ और अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिख के हमें कमेंट सेंड कर सकते हैं। आपको रिप्लाई भी दिया जाएगा और आपको कॉल भी कर लिया जाएगा और आपको जॉब लोकेशन कहाँ इंटरव्यू के लिए जाना है Pithampur में, ये भी आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि ऑन रोल वैकेंसी आती रहती हैं और क, मैंने पिछले वीडियो भी बनाया था जिसमें आपको काफ़ी सारी वैकेंसियों के बारे में बताया था और फार्मा कंपनी और ऑटोमोबाइल कंपनी में भी काफ़ी सारे मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप वहाँ भी जाके देख सकते हैं। काफ़ी सारी वैकेंसियाँ अभी भी चल रही हैं। और अभी जो लेटेस्ट जो जॉब अपडेट के बारे में बात करते हैं तो आईटीआई और दसवीं बारहवीं मेल फीमेल कैंडिडेट के लिए अभी वैकेंसियाँ चल रही हैं। और जो लोग Pithampur में जॉब करना चाहते हैं और और जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो लोग भी अपना आ, सारी डिटेल हमें लिख के सेंड कर सकते हैं। और दोस्तों कोई भी आपका क्वेश्चन है तब भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आपको ज़रूर रिप्लाई दिया जाएगा।
तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। और मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि काफ़ी सारी ऑन रोल वैकेंसी आती रहती हैं, तो उसके लिए आप लोग ये ना समझे कि अभी सोलह अगस्त को ही है उसके बाद में आ, हो सकता है इंटरव्यू ना आए, तो ऐसा नहीं है। वैकेंसी आती रहती हैं। आप जब भी ये वीडियो देख रहे हैं तब भी आप अपना डिटेल सेंड कर सकते हैं, चाहे वो सोलह अगस्त हो चाहे उसके बाद भी आप देख रहे हैं। और दोस्तों अभी सितंबर से तो काफ़ी सारी वैकेंसी भी आने वाली हैं और और कंटिन्यू ये चलती रहेंगी। तो उसके लिए आप बिल्कुल ए टू आपको ए टू जेड मैं अपडेट देता रहता हूँ और आप भी जुड़े रहिए। और आप हर वैकेंसी का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता है तो आप बिल्कुल सबसे पहले उस वीडियो को देखिए। और ठीक है दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और फार्मा कंपनी या ऑटोमोबाइल कंपनियों की जॉब अपडेट लेके आता।